हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। तो vidhya devi online classes में आपका स्वागत है। तो कुछ बच्चों की थोड़ी सी प्रॉब्लम है, तो उस प्रॉब्लम को समझना है हमें कि मान के चलो ये एपी दे रखी है अपने पास में, क्या है एपी। अब इसमें हम मान लेते हैं पाँच, दस, पंद्रह, बीस और डॉट डॉट, और यहाँ पे मान लिया हमने सौ मान लिया। अब हमें इसमें मान के चलो इस सवाल के अंदर हमें इन चार पदों का योग चाहिए, केवल चार पदों का। कितने पदों का योग? केवल हमें चार पदों का योग चाहिए। तो जब चार पदों का योग चाहिए तो हमें ये अपना प्रथम पद, और हमें योग कितना चाहिए? केवल चार पदों का, तो ये होगा उसका अंतिम पद, क्योंकि हमें चार पदों का योग चाहिए। तो प्रथम पद पांच है तो अंतिम पद कितना होगा? बीस होगा, ना कि इसका कितना होगा, सौ होगा। तो सबसे पहले ये समझना है तुम्हें। अब हमें इन चार पदों का योग करना है, तो ए बराबर कितना हुआ अपना पांच, और ए एन कितना हुआ इसमें बीस मानेंगे, ना कि हम किसको मानेंगे, सौ को। अब हमें यहां तक सब पदों का योग चाहिए, तो ये इसका प्रथम पद और ये इसका अंतिम पद होगा। अगर हमें सौ पदों तक यानी सौ तक जो दे रखा है यहां तक अगर इनका हमें योग चाहिए तो अंतिम पद फिर इसको मानेंगे। और हमें केवल कितने पदों का योग चाहिए? केवल हमें इन चार पदों का योग चाहिए। तो अब चार पदों के लिए प्रथम पद कितना है? कितना है? पांच, और अंतिम पद कितना मानेंगे? बीस, और पदों की संख्या यानी एन कितना मानेंगे? कितने पदों का योग चाहिए हमें? केवल चार। तो अब हमें इसमें सूत्र लगा तक, लगा सकते हैं एस एन बराबर एन बटे टू और ए प्लस ए एन। तो देखते हैं एक बार कि एन का मान कितना है अपने पास में। एन का मान कितना है? चार बटे कितना दो, प्रथम पद कितना है पांच और अंतिम पद, पद कितना है बीस। तो दो का भाग चार में देंगे दो बार, इंटू कर लेते डायरेक्ट, बीस और पांच पच्चीस, और इन दोनों का इंटू करते हैं तो कितना आ गया पचास। तो अब एक बार देखते हैं हम यहाँ पे कि इन चार पदों का योग कितना बैठ रहा है, बीस और पंद्रह पैंतीस, पैंतीस और दस पैंतालीस और पाँच पचास। तो इस तरीका से अंतिम पद का ध्यान रखना है। जैसे वो सवाल आया था कि एपी का तीसरा पद 600, एपी का सातवां पद सात सौ। और हमें यहाँ पे जब लास्ट में निकाला था एपी का जो दसवां पद आया था वो सात सौ पिचहत्तर। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि हमें यहाँ पे सात पदों का योग चाहिए। तो इस सवाल के अंदर ए का मान कितना आया था? 550। कितना आया था? 550। अब हमें इसमें जो सूत्र लगाया था वो यानी कि एन बटे टू कोष्टक में ए प्लस ए एन लगाया था। तो इसमें एन का मान क्योंकि सात है, सात पदों का योग चाहिए, ए कितना रखेंगे इसमें? 550 प्लस ए एन कितना रखेंगे इसमें, क्योंकि हमें पदों का योग, कितने पदों का योग चाहिए? सात पदों का योग। तो सातवां पद ही अंतिम पद माना जाएगा इस जगह के लिए। भाई हमें कितने पदों का योग चाहिए? सात पदों का योग। तो सातवां पद कौन सा है? वही अंतिम पद माना जाएगा। तो सातवां पद कितना है? सात सौ। तो सातवां पद कितना रहेगा यहाँ पे? सात सौ। तब जाके होगा, ना कि यहाँ पे सात सौ पिचहत्तर, क्योंकि सात सौ पिचहत्तर तो यहाँ पे कौन सा पद है? दसवां पद माना था हमने, दसवां पद ज्ञात किया था, तो दसवां पद सात सौ पचास नहीं हो, सॉरी दसवां पद है वो सात सौ पिचहत्तर है। तो उसको हम अंतिम पद नहीं मान सकते, क्योंकि हमें पदों का योग कितना चाहिए? सात। तो सातवां पद ही अंतिम पद होगा सात पदों के लिए, सात पदों के योग के लिए सातवां पद ही अंतिम पद होगा। जैसे यहाँ पे पहला पद, दूसरा, तीसरा, चौथा, हमें इन चार पदों का योग चाहिए तो अंतिम पद बीस रहेगा, प्रथम पद पांच रहेगा। अगर हमें तीन पदों का योग चाहिए तो प्रथम पद पांच रहेगा, अंतिम पद अंतिम पद पंद्रह रहेगा, तब हम ए एन का मान पंद्रह मानेंगे। तो अब तो शायद बच्चों तुम्हारे समझ में आ गया होगा। तो थोड़ी सी एक तो ये शिकायत थी कल के मैटर में, और एक जो पहले से शिकायत चलती आ रही है आपकी, वो है तीसरे का पहला सवाल। तो उस तीसरे के पहले सवाल को एक बार और देख लेते। तीसरे प्रश्न के जो पहला सवाल था, कुछ कुछ बच्चों की उसमें शिकायत थी कि गुरुजी वो हुआ नहीं है, तो अब उसको समझा देता हूं मैं, फिर अपनी विविध प्रश्नावली को स्टार्ट करेंगे। तो अब उसमें वही प्रश्नावली तो अपनी अभी फिलहाल में पाँच पॉइंट तीन ही है, और पाँच पॉइंट तीन का तीसरे का पहला सवाल, उसमें नौ सत्रह एपी दे रखी है, उसमें एपी दे रखी है नौ सत्रह पच्चीस डॉट डॉट शायद यहाँ पे योग दे रखा है 636। तो ये कह रहा है, पहले इसको समझना है कि 9 17 25 डॉट डॉट योग 636 प्राप्त करने के लिए हमें कितने पद चाहिए, कितने, कितने का मतलब एन ज्ञात करना है इसमें। तो 9 17 25 डॉट डॉट योग दे रखा है 636 के लिए हमें कितने पद चाहिए कि जिनका योग 636 हो जाए। तो इसके लिए हमें सबसे पहले ए बराबर 9, उसके बाद में डी बराबर 17 माइनस नौ बराबर कितना हुआ 8, और एस एन बराबर दे रखा है 636। एस एन बराबर कितना दे रखा है 636। तो अब इसमें से हमें एन का मान ज्ञात करना है कि यानी कि कितने पद चाहिए हमें, कितने पद चाहिए किसके लिए, यानी 636 योग प्राप्त करने के लिए। जैसे 9 और 17, 17 9 26, 26 में 25 जोड़ेंगे इक्यावन, इक्यावन पर अगली संख्या जोड़ेंगे, इस तरीका से जोड़ते जाएंगे और हमारा योग कितना आना चाहिए 636। तो अब ये कितनी संख्याएं, तीन तो ये हैं और शायद कितनी संख्या और जोड़नी पड़े, तो इसके लिए हमें एन चाहिए। क्या चाहिए, एन। अब इसमें देखो ए दे रखा है प्रथम पद, डी निकाल ली हमने 8 और एस एन निकाल ली हमने कितना 636। अब इसमें अंतिम पद नहीं है इसलिए छोटा सूत्र नहीं लगेगा योग का, कौन सा सूत्र लगेगा, बड़ा सूत्र लगेगा। तो अब हमें बड़ा सूत्र लगाना है यहाँ पे, चूंकि एन बटे टू बड़ा two A plus N minus एक कोष्टक बंद डी बड़ा कोष्टक बंद बराबर यहाँ पे क्या लगा दिया मैंने, एस एन। अब यहाँ पे कंटिन्यूटी का चिन्ह लगाएंगे। अब एन का मान, अब एन का मान तो हमें ज्ञात करना है, तो एन का मान कितना है, एन ही रहेगा बटे टू बड़ा दो गुणा ए यानी दो गुणा ए का मान नौ प्लस एन का मान ज्ञात करना है माइनस एक, डी का मान इसमें आठ बड़ा बराबर कितना है छः सौ छत्तीस। ये हमने मान जमा दिए। अब हमें आगे बढ़ाना है, एन बटे टू यहाँ पे है ही है, नौ दूनी अट्ठारह प्लस आठ का गुणा एन से करना है और आठ का गुणा एक से करना है, तो आठ एक कम आठ, सॉरी आठ का गुणा एन से करना है तो आठ एन माइनस आठ एक कम आठ कोष्टक बंद बराबर कितना छः सौ छत्तीस। ये अपने पास में हो गया।
अब हमें आगे बढ़ाना है, एन बटे टू है अपने पास में, अठारह में से आठ घटाएंगे, अठारह में से आठ घटाएंगे तो यहाँ पे कितने बचे, दस प्लस कितना, आठ एन कोष्टक बंद बराबर छः सौ छत्तीस। आगे कंटिन्यूटी, दो को तो उधर ले जाते हैं, जैसे मैं दूसरे सवाल में ले गया था, क्योंकि यहाँ ये बटे में तो उधर जाएगी तो किसमें आएगी, गुणा में, और अगर ऊपर होती तो कहाँ जाती, भाग में। तो दो को तो उधर ले जाते हैं और एन का इसके अंदर गुणा कर देते हैं, तो एन का गुणा दस से करो, दस एन प्लस एन का गुणा आठ एन से करो तो आठ एन स्क्वायर बराबर यहाँ पे छः सौ छत्तीस इंटू कितना हो जाएगा, दो। अब इसको हम क्रम से रख लेते हैं, सबसे पहले बड़ी घात रहेगी प्लस के, और यहीं रखने इसी जगह पे, उधर नहीं ले जा रहा हूं जिससे चिन्ह बदल जाए। तो आठ एन प्लस के तो इसी जगह पर रहेंगे आठ एन स्क्वायर, दस है यहाँ पर रखते हैं दूसरे नंबर पर प्लस के दस एन। देखो ये पहले पक्ष में दोनों केवल आगे पीछे करें, केवल कहा करें आगे पीछे, पक्षांतरण नहीं किया है। अगर हम पक्षांतरण करते तो चिन्ह बदलते। अब हमें केवल व्यवस्थित कर रहे, आगे पीछे यानी क्रम से रख रहे हैं संख्याओं को, बड़ी घात फिर उससे छोटी, फिर लास्ट में क्या आता है अचर पद। तो आठ एन प्लस के तो प्लस के ही रहेंगे, दस एन प्लस के तो प्लस के रहेंगे क्योंकि पहले पक्ष में। अब हमें ये आएंगे, ये दोनों गुणा करके ये आएगी आगे की तरफ, तो ये किसके आएंगे माइनस के, तो गुणा कर लेते हैं और आगे रख लेते। तो छः दो नहीं बारह, छत्तीस दो बहत्तर, बारह सौ बहत्तर बराबर क्या बची उसमें जीरो। ये अपना त्रिपदीय व्यंजक बनाए। अब इस त्रिपदीय व्यंजक में भी थोड़ा सा और आगे ले लेते हैं कि कम से कम इनमें सब में दो का भाग जा रहा है, यानी कि दो कॉमन है, दो इसमें क्या है कॉमन है, दो इसमें भाग जा रहा है, दो का इसमें भाग जा रहा है, दो का इसमें भाग जा रहा है, तो और संख्या छोटी हो जाएगी, और क्या हो जाएगी छोटी संख्या हो जाएगी। तो इसमें यहाँ लिख देते हैं दो कॉमन लेने पर। तो अब इस जगह पे सवाल को हल कर लेते हैं। मतलब कहने का मतलब दो का भाग दे दो, कॉमन लेंगे, कॉमन लेंगे, फिर कॉमन की संख्या को पक्षांतरण में नीचे ले जाएंगे, जीरो के बटे में जाएगा तो जीरो आ जाएगा। तो एक वो लंबी प्रक्रिया है और एक ये कि दो कॉमन लेके लिख दिया और इसमें से कॉमन यानी दो का भाग दे दो, तो संख्या छोटी हो जाएगी। तो दो का इसमें भाग देंगे तो कितना होगा, चार एन स्क्वायर। दो का भाग इसमें देंगे तो प्लस के कितना? पाँच एन माइनस दो का भाग देंगे तो वही दोबारा से कितना आ जाएगा? छः सौ छत्तीस बराबर क्या है? ज़ीरो। अब हमें ये त्रिपदीय व्यंजक है। अब इस त्रिपदीय व्यंजक में हमें क्या करना है कि 636 का गुणा चार से करना है। 636 का गुणा कितने से करना है? चार से। तो 636 गुणा दो करेंगे जब बारह सौ बहत्तर और बारह सौ बहत्तर गुणा दो करेंगे तो पच्चीस सौ चौवालीस आ जाएगा। यानी 636 का गुणा चार से करेंगे तो पच्चीस सौ चौवालीस आया। कितना आया बच्चों? पच्चीस सौ चौवालीस। अब हमें क्या करना है कि पच्चीस सौ चौवालीस के खंड करने, पच्चीस सौ चौवालीस के क्या करने? खंड करने। ऐसे दो खंड करने हमें पच्चीस सौ चौवालीस के, जिन्हें जोड़ने घटाने पे तो आना चाहिए अपने पास में कितना? पाँच, और दोनों खंडों का गुणा करने पे आना चाहिए अपने पच्चीस सौ चौवालीस। तो एक सरल विधि बताई थी मैंने, ऐसे नहीं होते मन से कर लें कि भाई क्लास में बता दें कि पंद्रह के ऐसे खंड करो तो एक दिन बता दें, पर यह संख्या बहुत बड़ी है, पच्चीस सौ चौवालीस है, उसके दो टुकड़ा करने। अब दिमाग कितने होते हैं, दिमाग में कोई दो टुकड़ा आ सकते हैं, पर ऐसे दो टुकड़ा करने पे उनका गुणा भी पच्चीस सौ चौवालीस आना चाहिए और जोड़ने घटाने पे भी कितना आना चाहिए, पाँच आना चाहिए। तो ऐसे दिमाग में नहीं आते। तो हमें इसके लिए एक सरल विधि बता रहा हूं तुम्हें, बहुत ही ज़्यादा सरल विधि है कि इस जगह पे हम पच्चीस सौ चौवालीस के अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं। तो सबसे पहले दो का भाग देंगे बारह सौ बहत्तर, फिर दो का भाग देंगे छः सौ छत्तीस, फिर दो का भाग देंगे तीन सौ अट्ठारह, फिर दो का भाग देंगे एक सौ उनसठ, और फिर तीन का भाग देंगे <clears throat> तिरपन, और तिरपन में तिरपन का ही भाग जाएगा कितनी बार, एक बार। तो इस तरीका से मैंने खंड कर लिए, अभाज्य गुणनखंड। अब इनमें से क्योंकि इन सब का गुणा करने पे टोटल पच्चीस सौ चौवालीस संख्या आएगी, ये तो पक्का है निर्भर कि अपने पास में जो बाहर के खंड बने इन सब का गुणा करने पे कितना आएगी, पच्चीस सौ चौवालीस। पर इनमें से एक दो तीन चार पाँच छः, हमें छः में से केवल दो बनाने, छः में से हमें केवल क्या बनाने, दो। तो हम क्या करते हैं, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तीन अड़तालीस, इनको यहाँ तक ले लेते हैं, ये आगे अड़तालीस, और ये टोटल कितना अपने पास में तिरपन, तो खंड बन गए अपने कितने, अड़तालीस तिरपन। गुणा करने पे तो पच्चीस सौ चौवालीस आएगा। पर अब ये देखते हैं कि इन दोनों को जोड़ने घटाने पे पांच आ रहा है, जोड़ने पे तो ज्यादा आएगा पर घटाने पर तिरपन में तो अड़तालीस गए तो कितने बच्चे, पांच।
तो अपने खंड आ गए ना, कौन कौन से खंड बने? तिरपन और अड़तालीस। अब ये देखते हैं कि तिरपन यहाँ किसके बचने चाहिए? प्लस के, तो बड़ा वाला आएगा प्लस का, तो तिरपन प्लस के और अड़तालीस माइनस के। तो बच्चों अपने पास में दोनों खंड आ गए, कौन कौन से खंड आए? तिरपन और अड़तालीस। तो अब हमें क्या करना है कि इस जगह पे दोनों खंडों को रख देना है। तो अपने पास में यहाँ पे आए चार एन स्क्वायर प्लस के कितने? तिरपन एन और माइनस के कितने? अड़तालीस एन माइनस छः सौ छत्तीस बराबर जीरो। और मेरे हिसाब से शायद यहाँ से कर सकते हैं वैसे तो, पर फिर भी मैं बता देता हूँ एक बार कि इन दोनों में हमें कॉमन केवल एन प्राप्त हुआ। चार लें तो इसमें भाग नहीं जाएगा, दो लें फिर भी नहीं जाएगा, तो इसमें और कोई संख्या कॉमन नहीं है। तो एन स्क्वायर और एन में एन कॉमन है, तो एन का भाग इसमें देंगे तो चार एन बचा प्लस के यहाँ पे तिरपन बचा माइनस। इन दोनों में हमें कॉमन लेना है और हमारे कॉमन में चार बचने चाहिए, तो चार इसमें क्या कॉमन लें जो यहाँ में, तो इसमें कॉमन आएगा अपने पास में बारह। बारह का भाग अड़तालीस में देंगे तो चार एन आ गया, इतनी संख्या, माइनस माइनस प्लस और बारह पंजे साठ और बारह तीस छत्तीस बराबर जीरो। तो मैंने एक बार और समझाया तो तुम्हें उस टाइम पे बहुपद में, यदि कोष्टकों में संख्या बिल्कुल बराबर आ जाए, बिल्कुल समान, मतलब चिन्ह सहित, तो अपने खंड बिल्कुल सही है और सवाल भी बिल्कुल सही है। अब यहाँ से बेझिझक एक आगे सवाल को बढ़ा सकते हैं। अगर दोनों खंड समान नहीं आए तो हमारी कहीं ना कहीं ऊपर मिस्टेक है, जो हमने खंड किए हैं दो, उन दोनों खंडों में कहीं ना कहीं मिस्टेक है, तो उनको पुनः दोबारा देखना है। अगर अलग आए तो, और अगर दोनों कोष्टकों में संख्या बिल्कुल समान आए तो बेझिझक है कि बिल्कुल सवाल अपना सही है, उसको आगे बढ़ा दो। तो अब आगे बढ़ाते हैं हम। एक कोष्टक में बाहर की संख्या ले लो एन माइनस बारह, और एक कोष्टक में इनमें से, क्योंकि दोनों समान आएंगे जब तो एक ले सकते हैं, इन दोनों में समान आया है इसलिए तो हमने एक संख्या लेनी है। अगर इसमें प्लस का आ जाए, इसमें माइनस का आ जाए तो फिर कौन सा लें? वैसे हालांकि इसको इस तरीका से नहीं लेते। अब यहाँ पे कहा है यहाँ तक की संख्या और यहाँ तक की संख्या में कॉमन देखते हैं। कॉमन क्या है? चार एन प्लस तिरपन, ये कॉमन ले लिया, फिर एन माइनस बारह बचेगा। तो कैसे भी कर लो उसको, एक ही बात है वो तो, एक तो इन बाहर को ले लेते हैं और एक इनमें से ले लेते हैं, ये नेक्स्ट थोड़ा जल्दी हो जाता है। चार एन प्लस कितना, तिरपन बराबर क्या है, जीरो। अब है अपने पास में एन माइनस बारह बराबर जीरो होगा, ये या चार एन प्लस तिरपन बराबर भी ज़ीरो होगा। तो एन बराबर तो आ गया अपने पास में बारह, या यहाँ पे एन बराबर तिरपन जाएँगे, माइनस के चार जाएँगे बटे में। तो ये अमान्य संख्या है, अमान्य यानी कि मानने योग्य नहीं है, इसको मान नहीं सकते क्योंकि कभी भी संख्या माइनस में नहीं होती है। भाई पदों की संख्या माइनस तिरपन बटे चार, और जो भी पॉइंटों में भाई जैसे जो कहते हैं कि किसी व्यक्ति की लंबाई माइनस पाँच फुट, कह सकते हैं क्या? नहीं कह सकते हैं। ऐसे ही मान चलो इस श्रेणी में जो पदों की संख्या है वो माइनस माइनस में तो नहीं हो सकती है ना, तो इसको छोड़ देते हैं, ये संख्या रही अपनी अमान्य संख्या। तो n बराबर कितना आया है? बारह। तो ऐसे हमने जो ये तीन पद दे रखे इसमें नौ पद और जोड़ लें, और वे नौ पदों का अगर योग करें तो 636 योग आ जाएगा। तो अतः पदों की संख्या कितनी रही? अतः पदों की संख्या बराबर कितनी होगी? बारह होगी, जिनका योग कितना हो जाएगा? 636। तो सिर्फ मैंने बताया है और इसको एक बार नोट कर सकते हैं क्योंकि मैं दोबारा नहीं बताऊंगा, क्योंकि आप विविध प्रश्नावली बतानी है, क्योंकि पहले मैं समझा चुका हूं। इसका दूसरा सवाल, अब तो इसमें कुछ बच्चों की समस्या थी, अब वो समस्या कहाँ थी उसको देखना है तुम्हें कि हम कहाँ तक हमने सवाल किया था तो हमें आगे क्यों नहीं हो रहा था, तो मैंने इसलिए वो सवाल पूरा बता दिया है। तो एक बार नोट कर लो, फिर मैं अगला सवाल यानी विविध प्रश्नावली को स्टार्ट करूंगा। और वो तुम्हारी समझ में आ गया होगा, दोबारा बता रहा हूं उसको और सुन लेना कि हमें अंतिम पद सवाल में अगर जो पूछता है उसके हिसाब से चलता है। जैसे हमारी श्रेणी चल रही है, एक से लेकर के सौ तक की संख्या है, एक से लेकर कहाँ तक की संख्या है? सौ तक। तो बच्चे कहेंगे साहब प्रथम पद एक है और अंतिम पद सौ है, पर ये बिल्कुल सही है। पर अब मान चलो हमें एक से पचास तक की संख्याओं का योग निकालना है, उसमें से उसमें से कितनी संख्याओं का योग निकालना है? एक से पचास तक की। तो पचास संख्याओं को योग करना है तो प्रथम पद एक और अंतिम पद अब सौ नहीं मानेंगे, कितना मानेंगे? पचास, क्योंकि हमें पचास अंक का योग करना है।
हमें सौ का योग नहीं करना है, सौ संख्याओं का योग करेंगे तो अंतिम पद सौ ही रहेगा, पर हमें तो योग कितना करना है, पचास का। तो ए पहला पद और पचास अंतिम पद। अगर हमें बीस पदों का योग करना है तो पहला पद एक, अंतिम पद बीस रखेंगे फिर उसमें, क्योंकि बीस पदों का योग करना है। तो शायद मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। तो अब अपनी प्रश्नावली चलती है विविध, तो विविध को आगे बढ़ाते तो यहाँ पर चलती है अपनी विविध, और विविध प्रश्नावली हो गई पांच। प्रश्नावली का नाम चल रहा है अपना समांतर श्रेणी, जो मैंने अंकों की बता दी है, पहले से बताता रहा हूँ कितने अंकों की है, तीन अंकों की आएगी बोर्ड एग्जाम में। अंक रहे अपने कितने, तीन। तो अब इसमें से हम पहला सवाल लेके चलते हैं। तो पहले सवाल में कह रहा है कि अपने पास में दो श्रेणी है, पहली श्रेणी और उसके बाद में दूसरी श्रेणी। तो पहली श्रेणी का प्रथम पद दे रखा है उसमें, पहली श्रेणी का क्या दे रखा है उसमें, प्रथम पद। पहली श्रेणी का प्रथम पद आठ और दूसरी श्रेणी का प्रथम पद शायद हिसाब से कितना है, पांच है, तीन है सॉरी। दो समांतर श्रेणियों का सार्वंतर समान है, जो सार्वंतर है वो बिल्कुल क्या है, समान है। जैसे सार्वंतर क्या है, एक तो हम बावन से चालू करें, बावन, चौवन, छप्पन, अट्ठावन, और एक दो से चालू करें, दो, चार, छः, आठ। अब कहने का मतलब है कि इसमें भी दो का अंतर चल रहा है और इसमें भी दो का अंतर चल रहा है, तो दोनों श्रेणियों का जो सार्व अंतर है वो बिल्कुल क्या है, समान है। पर प्रथम पद इसका बावन है, इसका प्रथम पद कितना है, दो। तो ऐसे ही अपने पास में ये कह रहा है कि दो श्रेणी है अपने पास में, एक श्रेणी का प्रथम पद कितना है उसमें, आठ, कितना है उसमें, आठ, और दूसरी श्रेणी का प्रथम पद है उसमें कितना, तीन। तो उन दोनों श्रेणियों के तीसवें पदों का अंतर ज्ञात करना है हमें। क्या ज्ञात करना है, तीसवें पदों का अंतर। तो सबसे पहले यहां पर पहली श्रेणी का तीसवां पद ज्ञात कर लेते हैं हम। पहली श्रेणी का तीसवां पद ज्ञात कर लें और दूसरी श्रेणी का तीसवां पद ज्ञात कर लें और दोनों में से आपस में घटा दें तो उसमें अंतर आ जाएगा, तीसवें पद का अंतर कितना रहेगा। तो पहली श्रेणी का तीसवां पद जिसको हम कैपिटल मान लेते हैं, बड़ी है ना, क्या है, बड़ी है, तो उसको कैपिटल मान लेते हैं और दूसरी को स्मॉल मान लेंगे। तो पहली श्रेणी का तीसवां पद कैपिटल ए तीस मान लिया तो इसका सूत्र बनेगा कैपिटल ए प्लस उनतीस डी, क्योंकि सार्वंतर दोनों का समान रहेगा। पहली श्रेणी का तीसवा पद कैपिटल तीस, कैपिटल ए तीस बराबर कैपिटल ए प्लस उनतीस डी, क्योंकि तीसवा पद है तो उनतीस डी आएगा। अब इसमें से हम मान रख लेंगे, नहीं तो बाद में मान रख लेंगे। चलो, ये पहली श्रेणी का तीसवा पद है। अब हमें मान लेता है, यहाँ पे मान लेते हैं दूसरी श्रेणी, दूसरी श्रेणी का तीसवा पद, उसको स्मॉल तीस मान लेते हैं, स्मॉल ए तीस बराबर, तो यहाँ पे स्मॉल ए ही चलेगा और यहाँ पे उनतीस डी चलेगा, क्योंकि डी दोनों में क्या है, समान है। इनको कैपिटल और स्मॉल नहीं मानेंगे। हाँ, प्रथम पद को कैपिटल और स्मॉल ए माना है हमने, कैपिटल ए और स्मॉल ए, क्योंकि दोनों का पहला पद बिल्कुल अलग अलग है, परंतु सार्वंतर दोनों का कैसा है, समान। तो डी हम दोनों में समान मानेंगे, परंतु इसको प्रथम पद को समान नहीं मानेंगे। ये पहली श्रेणी का तीसवा पद है, ये दूसरी श्रेणी का तीसवा पद है, और दोनों का हमें क्या चाहिए, अंतर। अंतर के लिए क्या होता है, माइनस। दोनों का योग चाहिए तो दोनों के बीच में प्लस लगाना है। तो हमें क्या करना है, चूंकि कैपिटल में से स्मॉल तीस घटाना है, तो यहां देख लेते हैं, इसका मान ये है और इसका मान ये, तो मान जमाओ, पहले कितना है, ए प्लस उनतीस डी, उसमें से घटाना है तो क्या लगाना है अब, कोष्टक, ये आएगा कितना, ए प्लस उनतीस डी, यहाँ बराबर लगाएंगे। ये तीसवें पदों का अंतर है, बड़ी श्रेणी यानी पहली श्रेणी में से दूसरी श्रेणी घटाई हमने, पहले श्रेणी के तीस पदों में से दूसरी श्रेणी के तीस पद घटाएं, तो पहली श्रेणी का तीसवां पद और दूसरी श्रेणी का तीसवां पद। अब ए का मान उसमें देखो कितना है, आठ, पहली श्रेणी का प्रथम पद आठ प्लस यहाँ पे उनतीस डी रहेगा, माइनस कोष्टक कोष्टक हटाएंगे तो चिन्ह बदलते हैं, तो दूसरी श्रेणी का प्रथम पद कितना रहेगा यहाँ पे, तीन माइनस, चलो इसमें बाद में मान रख लेंगे। यहाँ पे देखो ए प्लस कितना है, उनतीस डी माइनस ए माइनस उनतीस डी, उनतीस डी से उनतीस डी कट गया, कैपिटल ए का मान आठ माइनस स्मॉल ए का मान तीन, तो घटाएँगे कितना आया पाँच। तो दोनों श्रेणियों के तीसवें पद का जो अंतर आया है वो कितना आया है पाँच। अब एक बार और समझ लो, वैसे कठिन नहीं है, एबीसीडी वाला सवाल है, पर हमें तो सारी चीज करनी है जो उसमें सीखना है हमें बढ़िया तरीका से। पहली श्रेणी का तीसवा पद, पहली श्रेणी का तीसवा पद, पहली श्रेणी का जो तीसरा पद है, तीसवा पद सॉरी, वो कैपिटल ए तीस माना है हमने, तो प्रथम पद कैपिटल प्लस उनतीस डी। दूसरी श्रेणी का तीसवा पद स्मॉल ए तीस माना है, तो स्मॉल ए प्लस उनतीस डी, क्योंकि सार्वंतर दोनों जगह पे समान है। यहाँ लिख सकते हैं चूंकि सार्व अंतर क्या है, समान है, इसलिए दोनों का जो डी है वो बिल्कुल समान है, तो समान रखा है हमने दोनों में। चलो, ये पहली श्रेणी में तीस, पहली श्रेणी का तीसवा पद, ये दूसरी श्रेणी का तीसवा पद, दोनों के बीच में अंतर पूछ रहा है, तो अंतर के लिए क्या है माइनस। अगर दोनों श्रेणी का योग पूछता तो प्लस, दोनों श्रेणियों का गुणनफल पूछता तो गुणा, तो हमें अंतर पूछ रहा है तो माइनस कर दिया, तो पहले में से दूसरी श्रेणी घटानी है, तो ये यहाँ पे है, ये माइनस थे इसके कोष्टक के चिन्ह बदलेंगे, माइनस ए माइनस उनतीस डी, उनतीस डी ते उनतीस डी कट गया, ए का मान आठ है और दूसरे ए का मान तीन है, तो घटाने पे कितना आया पाँच, तो अतः तीसवें पदों का अंतर कितना होगा पाँच। तो एक बार नोट कर लो बच्चों, फिर अगले सवाल पे चलते हैं। हाँ, तो अगला सवाल चलता है अपना, क्वेश्चन नंबर दूसरा है अपना, उसमें कह रहा है कि एपी दे रखी है अपने पास में अट्ठारह पहला पद, ए दूसरा पद, बी तीसरा पद, माइनस तीन चौथा पद। तो इसमें से ये एपी है, इसमें से हमें ए प्लस ए प्लस बी का मान चाहिए। ए प्लस बी का क्या चाहिए, मान चाहिए। इस तरीका से कि पहली श्रेणी में श्रेणी में जो पहला पद है वो अट्ठारह, दूसरा ए दे रखा है, खाली जगह मान लो इसमें, तीसरा पद भी खाली जगह मान लो, और चौथा पद दे रखा है माइनस तीन। तो इन दोनों की सहायता से ए और वी का मान हमें टोटल प्लस में ज्ञात करना है। किसमें ज्ञात करना है? प्लस में। कि ए का मान कितना है अलग निकालो भले, वी का मान कितना है अलग निकालो, लास्ट में पर दोनों को फिर भी क्या करना है, जोड़ना है, प्लस करना है दोनों का, यानी मिक्स में मान ज्ञात करना है। तो इसलिए बहुत सरल तरीका बताता हूं। देखो हम जानते हैं पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद और चौथा पद। अगर हम इसमें से इसको घटा दें और इसमें से इसको घटाएं और इसमें से इसको घटाएं तो वो इनका सार्वंतर ज्ञात होगा। क्या ज्ञात होगा? सार्वंतर। और सार्वंतर हमेशा प्रत्येक पद में जो होता है वो बिल्कुल समान होता है। क्या नहीं होता है कि कहीं अंतर दो आ जाए, कहीं अंतर तीन आ जाए, कहीं दो आ जाए, कहीं तीन, कहीं चार, कहीं पाँच, ऐसा नहीं होता है। अगर कोई एपी में है, समांतर श्रेणी में है, तो उनके पदों का जो अंतर आता है वो बिल्कुल समान आता है। क्या आता है? बिल्कुल समान। तो हम क्या करते हैं कि इसमें से इसको घटा लेते हैं, जो सार्वंतर आएगा इसमें से इसको घटा लेते हैं, दोनों का सार्वंतर बिल्कुल बराबर आएगा। तो कहने का मतलब है, चूंकि सवाल क्वेश्चन चालू कर रहा हूं तो यहां पे ध्यान रखना है, ये ए टू है, ये ए वन है, भाई दूसरा पद और प्रथम पद। तो A two minus A one ये हुआ सार्वंतर। ए टू में से ए वन घटाते हैं तो क्या आता है? डी, यानी कि डी निकलता है और डी का मान होता है सार्वंतर। तो ऐसे ही हम यहाँ ए फोर में से ए थ्री भी तो घटा सकते हैं। इन दोनों का जो अंतर आएगा और इन दोनों का जो अंतर आएगा वो समान आएगा, और इन दोनों का जो अंतर आएगा वो भी समान आएगा, क्योंकि बीच का जो अंतर है वो बिल्कुल हमेशा कैसा रहता है? समान। तो ए टू में से ए वन घटाएंगे तो ए फोर में से ए थ्री घटाएंगे तो घटाने पे जो संख्या प्राप्त होगी वो बराबर होगी। तो ये दोनों पद कैसे हो गए? बराबर हो गए। अब बस ये सवाल हो गया, अब केवल इन पर मान जमाना है और अपना आंसर आ जाएगा। तो सवाल सरल हुआ या नहीं हुआ? तो देखो एक बार इन पर मान जमाना है। ए टू का मान सब जानते हैं, पहला दूसरा तीसरा चौथा। तो ए टू का मान कितना है? ए माइनस ए वन का मान कितना है? अट्ठारह बराबर ए फोर का मान माइनस तीन माइनस ए थ्री का मान कितना है? बी।
ठीक है बच्चों, कितना सरल हुआ है देखो, मात्र दो या तीन लाइनों में सवाल हो गया। तो हमारे पास में ए पहले से ही है, यहाँ वी को इधर लाएंगे, प्लस के कितने हो गए बी बराबर माइनस तीन पहले से ही है, अट्ठारह उधर ले जाएंगे तो प्लस के अट्ठारह, तो अपने पास में मान आ गया ए प्लस बी बराबर अट्ठारह में से तीन गए तो कितना आ गया पंद्रह। तो ये अपना सवाल दूसरा हो गया। दोबारा समझाने लायक ही नहीं है क्योंकि मैंने एक बार में ही पूरा सवाल समझा दिया बढ़िया तरीका से। और दोबारा देख लो कि इन दोनों का जो अंतर है वो ही इन दोनों का अंतर होगा, यानी कि A two minus A one, A four minus A three, जो इनका सार्वंतर है वो भी इनका सार्वंतर समान रहेगा। तो A two minus A one बराबर हुआ A four minus A three. अब हमने मान जमा दी और इतना तुम कुछ जानते ही हैं, तो इसको भी एक बार नोट कर सकते हैं। तो फिर अगला सवाल बढ़ाते हैं। हाँ, तो अगला सवाल है उसका क्वेश्चन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, यदि एक समांतर श्रेणी का सातवां पद, सातवां पद है तो ए प्लस छह डी जो भी कुछ होगा, तेरहवां पद ए प्लस बारह डी जो कुछ होगा, इन दोनों के हिसाब से पहली स-, पहला समीकरण दूसरा समीकरण बना के और हमें ए और डी का मान निकाल के उसका अठारहवां पद ज्ञात करना है। ऐसे सवाल मैंने बहुत बताए, तो ये सवाल तुम्हें ही करना है। अब है अगला, यदि एक समांतर श्रेणी का प्रथम पद दो है, यानी ए बराबर कितना है दो, सार्वंतर कितना है उसका आठ, एन पदों का योग कितना है नब्बे, एन पदों का योग कितना है नब्बे, तो हमें एन का मान ज्ञात करना है। जिस पर जो समस्या चल रही थी कौन सी, पाँच पॉइंट दो का जो तीसरा क्वेश्चन था उसमें फर्स्ट और सेकंड जो मैंने आज ही बताया है फर्स्ट, वही तरीका है, मतलब मैंने दोनों बता दिए तो सेम तरीका से उसी तरीका से होगा। इसमें संख्या छोटी है नब्बे, तो इसमें खंड करने में बिल्कुल आसानी रहेगी। उसमें संख्या पच्चीस सौ चौवालीस और ज़्यादा बड़ी थी तो उनके खंड निकालने में समस्या थी। ये बिल्कुल सरल है पर होगा उसी तरीका से। पाँच पॉइंट, सॉरी, पाँच पॉइंट कौन से का, तीन का, पाँच पॉइंट जो तीन है उस पाँच पॉइंट तीन में जो तीसरा सवाल था उसका पहला और दूसरा जो सवाल किया था मैंने सेम उसी तरीका से, तो इसको भी तुम ही करेंगे। अब सवाल नंबर है पांचवा, इसको करा देता हूं।
तो अपने पास में क्वेश्चन नंबर है पांचवा। हाँ, ये सवाल अच्छा है तो इसको करा देता हूं कि एपी का एन पदों का योग, एपी का एन पदों का योग कोष्टक में एस एन बराबर, योग के लिए एस एन होता है थ्री एन स्क्वायर प्लस पाँच एन, ये दे रखा है। तो हमें आगे बताना है कि एक सौ चौंसठ इस श्रेणी का कौन सा पद होगा, एक सौ चौंसठ इस श्रेणी का कौन सा पद होगा। तो विशेषकर सवाल को समझना है, क्योंकि अगर ये सवाल इस जगह पे समझ में नहीं आया तो इसी का एक सवाल और आएगा नीचे, क्वेश्चन नंबर चौदह, तेरह चौदह जो भी कुछ आएगा वो सेम डिटो इसी तरीका से आएगा। अगर जब ये सवाल यहाँ समझ में नहीं आया तो प्रश्न नंबर जो पीछे आएगा वो तेरह चौदह जो भी है कुछ, इसमें यहाँ बटे में दे रखा है, इसमें बटे में दो दे रखा है, सेम डिटो यही सवाल है, तो वो सवाल भी समझ में नहीं आएगा। तो पहले हमें सवाल को समझना है। अब एपी का एन वा पद, एन पदों को, सॉरी एन वा पद नहीं है, एन पदों का योग एस एन बराबर दे रखा है तीन एन स्क्वायर प्लस कितना पांच एन। तो जैसे पहले यहाँ पे ए एन आयो, ए और एन, एन को मान एक रखे हो तो पहला पद। अब इसमें एन को मान एक रखेंगे तो पहले पद का योग आएगा, पहले पद का क्या आएगा योग। तो हम यहाँ पे एस एन को मान कितना रखे हमने एक, तो यहाँ पे देखो तीन इंटू एक को स्क्वायर प्लस पांच इंटू एक, तो यहाँ पे एक का वर्ग एक, एक को गुणा तीन तक करेंगे तीन प्लस पांच एक कम पांच, यानी तीन प्लस पांच यानी कि कितना आया आठ। अब ध्यान रखना मैं अलग से ले रहा हूं। एपी हमने ले ली पांच दस पंद्रह बीस। बताओ तो इसमें पहला पद कौन सा है, इस एपी में पहला पद कौन सा है? तो सब जानते हैं, सोचने के लिए जरूरत नहीं है, सब जानते हैं कितना है पहला पद। पहला पद है इसमें ए बराबर कितना पांच। चलो सोचना, सोचने वाली बात नहीं थी कि हम जानते हैं जो पहला पद है, पहली जो जहां से श्रेणी चालू होती है वो पहला पद होता है। अब इस पर सोचना है तुम्हें कि इसमें पहले पद का योग कितना है, तो इसके लिए पहले पद का जो योग है, पहले पद का, वो पहले पद का योग भी कितना है इसमें पांच, तो एस वन बराबर भी कितना हुआ पांच। तो कोई अंतर, श्रेणी का पहला पद और श्रेणी के पहले पद का योग एक ही बात है, तो इसको हम एक पद का जो योग है वो ही पहला पद है, तो इसमें यहाँ पे लिख दें एस वन या ए वन बराबर आ गया कितना अपने पास में आठ, यानी कहने का मतलब है पहला पद आठ आ गया। पर अब इस जगह पे हम दो रखेंगे, यानी कि एस टू, तो तीन इंटू दो का स्क्वायर प्लस पाँच इंटू दो, तो दो दूनी चार, चार तिया कितने बारह, और पाँच दूनी दस, टोटल कितने आए बाईस। अब ये है दो पदों का योग, मतलब जो कह दें इसमें ये क्या है इसका ए टू, ये क्या है इसका ए टू, पर इसको एस टू नहीं बोल सकते हैं। ए टू का मतलब होता है दूसरा पद, ए टू का मतलब कौन सा होता है दूसरा पद, और एस टू का मतलब होता है दो पदों का योग। देखो अब दो पदों का योग यहाँ पे एस टू बराबर कितना हुआ दस और पांच पंद्रह। अब ये दोनों समान नहीं है, नहीं है ना दोनों पद समान, कहें चलो प्रथम पद पांच, पहले पद का योग पांच, ये बिल्कुल सही है। पर अब यहां देखो एक बार कि इसमें जो कहूं मैं दूसरा पद, तो दूसरा पद कितना है इसमें दस। अब जो कहूं दो पदों का योग, तो दस और पांच पंद्रह, तो एस टू यानी योग होता है एस, तो यहां पे कितना हुआ पंद्रह, तो दोनों समान नहीं है, नहीं है ना। तो हमें क्या करना है कि ये दूसरा पद ज्ञात करना है ए टू। क्या ज्ञात करना है हमें ए टू ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है ए टू, मतलब दोनों पदों का योग कितना है पंद्रह और पहले पद का योग कितना है पांच, तो पंद्रह में से पांच घटा दें तो कितना आया दस, और दस कितना होता है ए टू। तो ए टू का सूत्र क्या बने S two minus S one, यानी कि बाईस माइनस आठ, बाईस माइनस कितना आठ बराबर कितना हुआ चौदह, ये आ गया। दोबारा देखो पहले, ये जो मैंने समझाया ये बिल्कुल रेखिक बना के, रेखा बना के समझाया, ध्यान रखना कि इसमें से पहला पद पाँच, पहले पद का योग पाँच, इसमें दूसरा पद दस, दो पदों का योग पंद्रह, तो दो पदों के योग में ते पहले पद का योग घटा देंगे, यानी कि पंद्रह में ते पांच घटाएंगे कितना आया दस, और दस क्या होगा ए टू, दस क्या होगा यहाँ पे ए टू।
तो यहाँ पर सूत्र का बने ए टू बराबर यानी दूसरा पद बराबर S two minus S one, कितना आया? चौदह। अब देखो प्रथम पद आ गया, दूसरा पद आ गया। अब हमें क्या निकालना है इसमें? सार्वंतर यानी कि डी, क्या निकालना है? सार्वंतर। अब हमें यहाँ पर डी निकालना है तो नीचे निकाल लेता हूँ। डी बराबर उसका सूत्र होता है A two minus A one, A two minus A one. कहने का मतलब है डी बराबर ए टू का मान कितना है? चौदह माइनस आठ बराबर कितना आ गया? छः। चौदह माइनस आठ बराबर कितना आ गया? छः। अब हमें क्या करना है कि इसमें कौन सा पद, कौन सा या कितना, इसके लिए हमें कौन सा, कितना, कितनी, इसके लिए हमें एन का मान होता है। तो यहाँ कह रहा है चूंकि एन वा पद एक सौ चौसठ है, कौन सा पद? एन वा, तो एन का मान निकालना है, यानी कौन सा पद एक सौ चौसठ है, तो एन को मान ही तो निकालना है। तो एन के मान के लिए यहाँ पे चूंकि यहाँ पे ए प्लस कोष्टक में एन माइनस एक कोष्टक बंद डी बराबर यहाँ पे आ गया ए एन, ये ये दे रखा है कौन सा एन वा, तो ए को मान अपने पास में है, अपने पास में कितना है? आठ प्लस एन का मान ज्ञात करना है माइनस एक, डी का मान कितना है उसमें छः बराबर एक सौ चौंसठ। इसके लिए हमें एन माइनस एक रखना है, एक सौ चौंसठ माइनस के आठ बटे कितना छः, और एन माइनस एक बराबर एक सौ चौंसठ में तो एक सौ छप्पन बटे छः, एन बराबर भाग दो इसमें छः दो नहीं बारह, तीन छः बार और एक इधर से आया प्लस एक, तो एन बराबर हो गया सत्ताईस। अतः सत्ताईसवा पद, अतः एक सौ चौंसठवा पद कौन सा होगा? अतः सत्ताईसवा पद एक सौ चौंसठ होगा। अतः सत्ताईसवा पद एक सौ चौंसठ होगा। तो इसके लिए दोबारा से कि एपी का एन पदों का योग, एपी का एन पदों का योग एस एन बराबर तीन एन स्क्वायर प्लस पाँच एन दे रखा है। सीधा सा है कि एन का मान एक रखेंगे तो कितना आया आठ। अब पहला पद या पहले पद का योग एक ही बात होती है, तो इसको ही हम एस वन बोलते हैं, इसको ही ए वन बोलते हैं, बराबर हो गया आठ, कोई दिक्कत नहीं। अब आगे आ जाओ, एस और टू, एन की जगह पे दो रखे हुए तो हल करके कितना आया बाईस। अब ये आया है दो पदों का योग, दो पदों के योग में से एक पद को योग घटा देते हैं तो दूसरा पद ज्ञात होता है, तो हमें दूसरा पद ज्ञात करना है, तो S two minus S one, बाईस माइनस आठ बराबर कितना चौदह, तो चौदह आ गया। अब पहला पद है अपने पास में कितना आठ, दूसरा पद है अपने पास में चौदह, अब हमें कहाँ निकालना है डी, तो A two minus A one, चौदह माइनस आठ बराबर छः, तो ए है अपने पास में, डी है, और ये पूछ रहा है कौन सा पद एक सौ चौंसठ होगा, तो अंतिम पद भी दे रखा है ए एन एक सौ चौंसठ, तो हमें एन का मान निकालना है, तो पाँच पॉइंट दो वाले सूत्र से हमने निकाल लिया। अब इसमें योग नहीं है ये एक सौ चौंसठ, तो एस एन को सूत्र लगा दें, ये ये कह रहा है कौन सा पद, तो एन वा पद है, एन वे पद को सूत्र लगाएंगे, ए प्लस एन माइनस एक कोष्टक बंद डी बराबर ए एन, तो इस तरीका से हमने एन का मान ज्ञात कर लिया। तो बच्चों एक बार नोट कर लो, फिर अगला जो आगे का सवाल है वो कल से स्टार्ट करेंगे।